फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ Alwar ka famous milk cake की sweetrecipe और ये Alwar का फेमस है और बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है, सभी लोग बहुत पसंद करते हैं। मेरे ब्रदर को भी बहुत पसंद है, तो मैं ज़्यादातर हर Rakshabandhan पर ये स्वीट बनाती हूँ। तो मैंने सोचा कि एक बार आपके साथ भी ये रेसिपी शेयर करती हूँ। बहुत सारे टिप्स ट्रिक के साथ मैं ये milk cake दानेदार बनाना आपको बताऊँगी, आप देख सकते हैं। तो ये milk cake मैं कैसे बनाऊँगी और इसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए वो मैं बताऊँगी। और एकदम आप perfect milk cake आपका घर पर कम पैसों में और बहुत टेस्टी, तो उसके लिए हमें क्या चाहिए और चलिए कैसे बनाते हैं मैं बताती हूँ।
Hello friends, welcome back to my channel PushpalataKitchen. Pushpalata kitchen को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली रेसिपी के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले जब भी मैं कोई न्यू रेसिपी डालूं। और अगर अभी तक आपने इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो फॉलो कर लें, पुष्पलता किचन 15 है इंस्टाग्राम आईडी मेरी।
यहाँ पे मैं तीन चीज़ों का यूज़ करूँगी। यहाँ पे मैंने अमूल गोल्ड वन के जी लिया है और उसके बाद आप कोई भी मिल्क ले सकते हैं। और मैंने लिया है घी और मैंने लिया है शुगर। इन तीन चीज़ों से ही ये milk cake दानेदार हम घर पर आसानी से कम खर्च में बनाएँगे। तो यहाँ पे एक कढ़ाई लिया है। अगर आपके पास लोहे की कढ़ाई हो तो आप लोहे की कढ़ाई में बनाएं तो बहुत अच्छा कलर आता है, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं। और यहाँ पे मैंने ये लिया है, आ, इसमें मैंने वन के जी मिल्क डायरेक्ट बिना उबला मिल्क लेना है। डायरेक्ट मैंने यहाँ पे कढ़ाई में डाला है और उसके बाद हमें कंटिन्यू हिलाते रहना है। इसे हमें तब तक हिलाते रहना है जब तक कि इसमें अच्छा सा उबाल नहीं आ जाए। तो अभी आप देख सकते हैं अभी अच्छे से उबाल आ गया है। तो आप बीच में थोड़ा-थोड़ा रुक रुक के भी हिला सकते हैं, लेकिन जब तक उबाल नहीं आया है तब तक आपको कंटिन्यूस आपको चलाते रहना, एक ये टिप्स है आपके लिए। तो इसके बाद हमें क्या करना है, धीरे-धीरे चलाते भी रहना है इसको। अब हम एक टिन लेंगे, आ, टिन को हम घी से ग्रीस कर लेंगे। यहाँ पे एक साइड में हम ग्रीस करके रख देंगे। जब ये हो जाएगा तो हम इसके अंदर इसको यहाँ पे सेट करेंगे डाल के। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने अलग रख दिया है, ये देखिए, और ये बनता जा रहा है, अभी काफ़ी थिक हो गया है। तो जैसे एक किलो मिल्क है तो हमें इसे हाफ के जी मिल्क तक करना है। अगर आपने टू के जी मिल्क लिया है तो आपको वन के जी तक करना है। उसके बाद आपको जो शुगर लिया है उसको ऐड करना है। तो शुगर को हमें एक साथ ऐड नहीं किया, ये दूसरा टिप्स है। ये शुगर को आपको एक साथ ऐड नहीं करना है। अगर आपने एक साथ शुगर को डाल दिया तो क्या होगा कि वो पानी छोड़ देगा और पानी पानी जैसा मिल्क हो जाएगा। तो हमें क्या करना है, हर थोड़ी देर में एक एक दो दो चम्मच करके हमें इसमें शुगर ऐड करना है। यहाँ पे वन के जी मिल्क के लिए मैंने वन बाउल शुगर लिया है, लगभग सौ ग्राम के करीब इसमें शुगर जाएगा। तो आप देख सकते हैं धीरे धीरे करके मैं मिला रही हूँ उसके बाद आ, सारा मिलाने के बाद हम एक Lemon लेंगे। तो Lemon का हमें छः से सात बूंद यहाँ पे डालना है। बहुत ज़्यादा Lemon नहीं डालना है, नहीं तो फिर वो कड़वा हो जाएगा। तो आपको छः सात ड्रॉप देख सकते हैं आप कितना है वन के जी मिल्क के लिए। ये तीसरा टिप्स है। तो आप, और यहाँ पे आप अगर आपके पास ये नहीं है तो आप जो नींबू का सत आता है वो भी डाल सकते हैं। और इसको करने के लिए अगर Lemon नहीं है तो Lemon बेस्ट है। और इसमें अब यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने घी डालना स्टार्ट किया है। तो घी डालने के लिए भी हमें वही प्रोसेस करना है, एक साथ घी नहीं डालना है और क्योंकि घी सा हो जाएगा तो आपको एक एक करके थोड़ा थोड़ा घी डालना है। तो यहाँ पे मैंने घी डालना स्टार्ट कर दिया था। अब मैंने यहाँ पे जो Lemon का जूस लिया था वो मैं ऐड की हूँ। तो अब देख सकते हैं जब इसकी थिकनेस होने लगे तब हमें नींबू का जूस ऐड करना है। तो अब यह मैंने Lemon का जूस जैसे ही आप ऐड करेंगे तो आपका ये जो milk cake है वो दानेदार होने ना स्टार्ट कर देगा। तो आप देखिए ये होने फटने फट गया थोड़ा सा और अगर आप ज़्यादा डाल देंगे तो अच्छा नहीं रहेगा। तो थोड़ा सा डालने के बाद आप देख सकते हैं। और घी डालने से क्या होता है कि जो हमारी स्वीट है वो एकदम स्मूथ और सॉफ्ट और रहती है, तो इसलिए हमें घी इसमें डालना है। आप कोई लोग घी भी नहीं डालते हैं, लेकिन अगर आप डालेंगे तो अच्छा रहेगा। तो अब अब देखिए ये कैसा हो गया है, कितना अच्छा दाना आया है इसके अंदर, milk cake के अंदर। तो ये सारे टिप्स अगर आप फॉलो करके milk cake को बनाएंगे घर पे तो बहुत अच्छा milk cake आपको बन जाएगा। जैसे जैसे आप इसको पकाते जाएंगे, अभी ये बनने के प्रोसेस में आ गया है, तो जैसे जैसे आप इसको चलाते हुए लास्ट में बिल्कुल छोड़ना नहीं है, नहीं तो नीचे से चिपकने लगेगा। तो इसको आप कंटिन्यूस चलाते हुए करना है। तो अब हमारा ये बिल्कुल परफेक्ट तरीके से हो गया है। तो अब हम इसे जो हमने टिन ग्रीस करके रखा है वहाँ पे मैं इसको डाल के और अब इसको सात आठ घंटे के लिए हम एक गर्म जगह पर रख देंगे और इसका कलर आने के लिए हमें इसको गर्म जगह पे रखना होता है। तो अब मैंने इसको सात से आठ घंटे हो गए हैं। अब मैं इसको ओपन कर रही हूँ। आप देख सकते हैं इसका कलर भी कितना अच्छा एकदम perfect milk cake का कलर आ गया है। तो अब इसको हमें हम निकाल लेते हैं। तो निकालने के लिए हमें क्या करना है, साइड से थोड़ा सा हम इस तरह से चाकू की हेल्प से कर देंगे। उसके बाद अगर आप निकालते निकल जाता है तो ठीक, नहीं निकलता है तो आपको थोड़ा सा गैस को ऑन करके और एक दो सेकंड के लिए रख लेना है, गर्म हो जाएगा, फिर वो आसानी से निकल जाएगा। तो ये देख सकते हैं मैंने निकाल लिया है, कितना अच्छा बना है, कलर भी कितना अच्छा आया है। अब इसको मैं पलट के आपको दिखाती हूँ। तो देखिए कितना एकदम परफेक्ट जाली और बिल्कुल अच्छा सा बना है, दानेदार हमारा milk cake. तो चलिए अब इसको कट कर लेते हैं। तो इसको आप किसी भी शेप में कट कर सकते हैं, जैसा भी आपको शेप पसंद हो। और तो मैं इसको लंबे में काटूंगी, तो आप देख सकते हैं मैं इस तरह से इसको लंबाई में काट लेती हूँ।
तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही सॉफ्ट और दानेदार बना है। अगर आप इस तरह से बनाएंगे तो ज़रूर आपको पसंद आएगा। अगर सारे टिप्स फॉलो करके अगर आप milk cake बनाएंगे तो आपका milk cake एकदम परफेक्ट बनेगा। अब आने वाला है Rakshabandhan, तो आप इस मिल्क को घर पर बनाइए milk cake को, क्योंकि अभी बाहर का तो कोई खा नहीं रहा है, तो घर पे बना के आप खाइए और फेस्टिवल पे बनाइए और बहुत पसंद आएगा आपको। तो फ्रेंड्स, ये देखिए मैंने कट कर लिया है ये शेप में, आप देख सकते हैं। तो कितना अच्छा, मैं आपको पास से दिखा रही हूँ, कितना अच्छा दानेदार बना है। देखिए कितनी अच्छी जाली आई है इसके अंदर। अब मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ कि कितना सॉफ्ट बना है। तो चलिए तोड़ के दिखाती हूँ। तो देखिए तोड़ती हूँ मैं, कितना अच्छे से आराम से, कितना सॉफ्ट, देखिए कितना अच्छा दाना और कलर भी कितना परफेक्ट आया है। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिए। अगर और इस Rakshabandhan आप ज़रूर ये रेसिपी ट्राई कीजिए, आपको बहुत पसंद आएगी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन को प्रेस कर दीजिए, और ताकि जब भी मैं कोई न्यू रेसिपी लाऊं तो आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो चलिए मिलती हूँ एक नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye friends, good day, take care, happy Rakshabandhan to all of you, bye bye.